चलिए, कल से हम लोग कुछ बातें जो शुरू किए हैं, उसी की बात फिर से कर लेते हैं। अर्थ के अंदर अगर हमें जी निकालना है तो क्या करेंगे? Similar triangle G in by small r is equal to G S by capital R उसकी प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे। तो यहाँ से G in by small r is G S by capital R G in आ गया G S into small r by capital R G S को हमेशा क्या लिखने की आदत डाल लीजिए? G M by R square G S को आपने ये लिख दिया। तो यहाँ से आ गया ये G M by R square वाला और ये आर मिलकर हो गया G M by R cube into small r ठीक है? और जी आउट कितना होता है देखिए? G M by R square ठीक है? वैसे जी आउट का जो हम लोग अभी तक लगाते रहे हैं कि अगर वो यहाँ से एन आर दूरी पे एन आर दूरी पे हो तो हम क्या करते थे? G M by N square R square ठीक है? इसको हम लोग जी एस बोल देते थे तो ये हो गया G S by N R N square हम लोग लॉजिक यही यूज़ करते थे, ठीक है? तो चलिए, ये बात है आर टी में क्वेश्चन आया, वो हम लोग देखते हैं, ठीक है? यहाँ पे देखिए, ये क्वेश्चन था कि अगर अर्थ के अंदर, सरफेस के अंदर R1 डिस्टेंस पे जी की वैल्यू G1 थी, ठीक है? और यहाँ से R2 डिस्टेंस पे बाहर जी की वैल्यू G2 है, ठीक है? तो आप बताइए G2 बाई जी कितना होगा? तो R1 अंदर है तो अंदर आपने अभी निकाला ये वाला फार्मूला जी इनसाइड ये भी इक्विलेटर ये भी किससे निकला है? सिमिलर ट्रायंगल से निकला है। हम आदत डालने क्या? जी एस की जगह G M by R square लिखने की आर कैपिटल होगा। तो वहाँ से जी इन आ गया था G M by R cube into small r और ये चीज़ हुआ। और जी आउट हम कितना लिखते हैं? जी आउट लिखते हैं G M by small r square तो जी टू हो गया जी आउट जी टू हो गया जी आउट और जी वन हो गया जी इनसाइड जी आउट क्या हुआ? G M by R square G in क्या हुआ? G M by R cube into R one तो जी वन जी एम कट गया, यहाँ से G two by G one आ गया R cube by R one R two square तो ऐसा प्रॉब्लम है, ठीक है? तो जी आउट के लिए ये फार्मूला लगेगा आर की जगह are to लिख देना है, और जी इन के लिए ये फार्मूला लगेगा सिमिलर ट्रायंगल से आता है आर की जगह आर, आर की जगह आर वन लिख देना यहाँ पे, बाकी ये हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है? चलिए तो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। हाँ देखो दो तरह से प्रॉब्लम बन सकते हैं। If same value of if same value of G at height h and depth t ध्यान देना। हाइट और डेप्थ क्या है? अलग अलग है और वैल्यू ऑफ़ जी सेम है, ठीक है? तो देखो हाइट और डेप्थ अलग अलग है वैल्यू ऑफ़ जी सेम है, ध्यान दो। देखो, ये हाइट हो गई ऊंचाई पे और ये डेप्थ हो गई, और जी की वैल्यू सेम है। जी जो हाइट पे है, वही जी डेप्थ पे है।
जी जो आउटसाइड है और जी जो इनसाइड है वो इतना हो गया, ठीक है, और ये इक्वल है। तो साफ साफ तुम्हें दिख रहा है कि डी इक्वल टू क्या है, टू एच है, क्योंकि ये एच छोटा है और डी बड़ा है, है ना। तो यहाँ पे D equal to two H आ जाएगा। यहाँ पे जी सेम था और एच और डी अलग अलग था। नेक्स्ट ऑप्शन में क्या होगा, नेक्स्ट वाले में डी और एच अलग अलग हो गया और पूछा है कि जी का क्या होगा। तो ध्यान दो, जितना डी बनाना, ख्याल रखना स्मॉल एच के लिए कर रहे हैं, तो बाहर में जितना डी हाइट बनाना उतना ही अंदर डी बना देना, ध्यान रखना है दूरियाँ बराबर रखना। देखो यहाँ पे, यहाँ पे जी की वैल्यू इतनी है, जी आउटसाइड देखो, और उतनी ही के लिए हम, ठीक है, डी और एच बराबर लिए, तो ये उतनी ही पे देखो इतना है, देखो कहाँ पे ज्यादा है, जी इन ज्यादा है। तो कम हाइट वाले केस में अगर तुम आ, उतनी ही ऊंचाई, उतनी ही ऊंचाई चलो, उतनी ही गहराई चलो, ठीक है, उतनी ही ऊंचाई चलो, उतनी ही गहराई चलो, तो क्या होगा, जी कहाँ पे ज्यादा होगा, जी की वैल्यू देखो इनसाइड ज्यादा है, आउटसाइड कम है, ठीक है। पूछा है परसेंटेज जी कहाँ पे ज्यादा होगा, चेंज इन जी कहाँ पे ज्यादा होगा, इसमें जी ज्यादा हो गया है ना, और इसमें जी कम हो गया, चेंज इसमें कम हो गया। तो देखो उतनी ही गहराई चले उतनी ही ऊंचाई चले, पूछा है जी कहाँ ज्यादा होगा, जी इन ज्यादा होगा, ये आंसर होगा, ठीक है। और, और जो जी इन होगा, ठीक है, बस जी इन ज्यादा होगा जी आउट से, हम ये कह देंगे। ये सब कुछ डबल ओवल नहीं होगा यहाँ, ठीक है। और देखते हैं, <coughs> सेम हाइट चला सेम डी चला, तो चलो फिर से चलते हैं। मान लो एक किलोमीटर इधर चला, एक किलोमीटर इधर चला, देखो यहाँ जी की वैल्यू कितनी है इतनी, यहाँ जी की वैल्यू कितनी है इतनी। पूछ रहा है अगर percentage change in G in X है, देखो जी सरफेस इतना बड़ा था, वहाँ से यहाँ तक इसमें कितना परसेंटेज चेंज हुआ एक्स, और इसमें परसेंटेज इन जी आउट कितना हुआ, जी आउट में कितना हुआ परसेंटेज चेंज, वाई हुआ, है ना। तो पूछा है कौन ज्यादा होगा, देखो y is equal to two X होगा, साफ साफ दिख रहा है। तो परसेंटेज चेंज यहाँ पे ज्यादा होगा, राइट। वैसे भी तुम निकाले थे delta G by G इनके लिए कितना था, अगर माइनस एच बाई are था, और delta G by G out के लिए कितना निकाले थे तुम, या तो इस डायग्राम से कर लो और या फिर इस फॉर्मूले से कर लो, minus two H by R, कल का याद रहा होगा। और ये ये डायग्राम बहुत काम का है, हम लोग बहुत रद्दी तरीके से इस डायग्राम को ड्रा करके केवल सोचते हैं कि हो गया, याद करना है। ये डायग्राम से बहुत कुछ तुम बिना कैलकुलेट किए आंसर दे सकते हो, ठीक है। चलिए अब ये प्रॉब्लम है, अर्थ के सरफेस पे वेट कितना है डब्लू, और कितनी ऊंचाई पे पूछा है, कितनी हाइट पे, हाइट क्या होगी जब वेट आधा हो जाए। ध्यान दो क्या करोगे, वेट आधा हो जाए, यानी कि तुम कह रहे हो कि जी की वैल्यू यहाँ जी सरफेस है और यहाँ जी की वैल्यू क्या हो गई? जी सरफेस बाई टू हो गई। हमें पता है R is equal to N R पे कितना होता है जी की value? G S by N square ना? तो तुम सीधी सी बात बोल सकते हो कि G S by N square यहाँ ज़रूर रूट टू रहा होगा, रूट टू का स्क्वायर है है ना? यानी ये डिस्टेंस यहाँ से इसकी डिस्टेंस आर रूट टू रही होगी, राइट? और ये हाइट जो है R root two minus R रही होगी, तो हो जाएगा R into root two minus one, answer आ जाएगा। आर हो गया सिक्सटी फोर हंड्रेड अर्थ का, रूट टू माइनस वन हो गया ज़ीरो पॉइंट फोर वन फोर, इतना किलोमीटर कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। या फिर तुम्हें ऐसे ना समझ में आए तो देखो जीएस के अंदर तुम्हें याद है जीएस बाई फोर जब होता था यहाँ पे तो तुम क्या बोलते थे कि जीएस बाई फोर है मतलब टू स्क्वायर है, तो जरूर जो है सेंटर से टू आर दूरी पे है। ऐसे ही यहाँ पे जीएस बाई टू हो गया, मतलब ये रूट टू का स्क्वायर है, यानी सेंटर से रूट टू दूरी पे हो गया, है ना। या I T J में इधर पूछा है, ठीक है, क्योंकि लोगों को फोर और नाइन करने की आदत थी। देखो यहाँ पे जी की वैल्यू जी सरफेस है, यहाँ पे जी की value G surface by three है, थ्री है मतलब क्या, रूट थ्री का स्क्वायर है, तो सेंटर से इसकी दूरी कितनी होगी बोलो, रूट थ्री आर होगी, तो इसकी हाइट कितनी हो गई बोलो, इसकी हाइट हो गई root three R minus R, root three minus one R, ठीक है। यहाँ से देखो इसी तरह इसकी हाइट कितनी हो जाएगी, ये देखो डब्ल्यू बाई फाइव है तो यहाँ कितना हो जाएगा, ये रूट फाइव का स्क्वायर है, तो ये दूरी कितनी हो जाएगी, root five minus one into R. ये हाइट के क्वेश्चंस हो जाएँगे। तो ये अगर यहाँ पे डब्ल्यू बाई एट्टी वन था, सिक्सटीन था, नाइन था, नीचे परफेक्ट स्क्वायर था, तब तो तुम कर लेते थे, लेकिन नीचे टू थ्री फाइव ऐसे आ जाए, सिक्स आ जाए, तो फिर हम रूट लेके करेंगे तो आसानी से हो जाएगा। नेक्स्ट, जी इन के लिए हम लोग क्या सीखे थे, सिमिलर ट्रायंगल लगाओ, G in by small R is G surface by capital R. G out के लिए क्या सीखे थे, G M by small R square. और आर क्या था यहाँ पे, अगर अर्थ के सरफेस से R is equal to N R है तो हमने आर की जगह रख दिया N square R square, G M by capital R square को हमने जी एस लिख दिया, तो जी आउट मिल गया G S by N square. यही हम लोग शुरू से करते चले आ रहे हैं, G S by N square, जहाँ एन क्या है भाई, R is equal to N R, R जो है कितना गुना एन का है उसको यहाँ रख रहे हैं, G out is G S by N square, ठीक है। अब तुम्हें आगे सिर्फ दो फार्मूले ये यहाँ पे याद रखने हैं कि जी आउट के लिए तुम क्या याद किए थे कि अर्थ के सेंटर से अगर पार्टिकल एन आर दूरी पे है तो जी आउट कितना हो गया, G S by N R square. इसने ओरल प्रॉब्लम्स में तुम्हारी बहुत मदद की, और जो रद्दी किस्म का फार्मूला एनसीईआरटी और बाकी इंस्टीट्यूट्स में दिया हुआ है और किताबों में जो छपती हैं मेरठ से, तो वो जो रद्दी फार्मूले हैं उससे हमें बचाया गया फार्मूला, ठीक है, और ओरल भी कराएगा, ठीक है।
और जैसे तुम जी आउट के लिए बेहतर फार्मूला याद किए, ऐसे ही पोटेंशियल एनर्जी के लिए एक बेहतर फार्मूला है minus M G R by N. किताबों में दिया है minus M G R by one plus H by R, ये लोगों की धुकधुकी बढ़ा देता है। तो ये हम ना करके हम लोग कुछ और याद करें, हम लिखें minus M G R by N potential energy. N क्या है भाई? Small R is equal to N R है। देखो यहाँ से इसकी दूरी, यहाँ से इसकी दूरी, सेंटर से इसकी दूरी R is equal to N R है, तो जितना गुना है वो यहाँ पे भाग दे दें, यहाँ जितना टाइम्स था यहाँ उसके स्क्वायर से भाग दे दिए थे। ये चीज ख्याल रखनी पड़ेगी। चलिए, तो आज हम लोग एनर्जी की बात करेंगे। कल हम लोग बात किए थे किसकी? फील्ड की। चलिए देखते हैं, कुछ मैं बात करूंगा। देखो दो मासेस हैं, इनकी पोटेंशियल एनर्जी तुम्हें याद कराई गई होगी। U is equal to कितना? Minus G M M by R. U क्या है? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। ध्यान रखो आर बढ़ेगा, आर बढ़ेगा तो वन बाई आर घटेगा, डिक्रीज करेगा, तो माइनस वन बाई आर क्या करेगा? इंक्रीज करेगा, और यू क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। इसलिए आर बढ़ने पर you increase करता है। अगर दो मासेस को हम लोग दूर करें, if two masses are moved apart, their potential energy will increase. यही फार्मूला तुम इलेक्ट्रोस्टैट में पढ़ते हो, क्या पढ़ते हो? U is equal to K Q one Q two by R. यहां माइनस नहीं होता, लेकिन Q1 Q2 को विद साइन पढ़ते हैं। लेकिन ग्रेविटेशन वाले चैप्टर में यहाँ क्या होता है? माइनस होता है, मास का कोई साइन तो होता नहीं, पॉजिटिव ही होता है, अलग से और कोई साइन नहीं होता। ये इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी थी, ये ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है। क्या सीखे हम लोग? आर बढ़ने पे, आर इंक्रीज करने पे यू क्या हो रहा है? इंक्रीज कर रहा है। If two masses are moved apart, their potential energy will increase, right? ऐसा है। देखो यहां पे है, ये m1 m2 है, जैसे देखो इसको ऐसे भी सोच सकते हो, m1 m2 है, m1 को तुम अर्थ मान लो और m2 को बॉल मान लो, तो बॉल और अर्थ को दूर ले जाएंगे तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी, राइट? पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी, ठीक है। और पोटेंशियल, यानी मैं बार बार सिखा रहा हूं कि दो मासेस को जब दूर ले जाओगे तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी, चाहे वैसे सोच लो चाहे ऐसे सोच लो। एक चीज, एक मास को अर्थ मान लो, दूसरे मास को बॉल मान लो, इन दोनों को दूर ले जाओगे तो इनकी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी। पोटेंशियल एनर्जी बढ़ी है, इसका मतलब क्या हुआ? इस पर वर्क किया गया है, इस पर पॉजिटिव वर्क किया गया है, पॉजिटिव वर्क किया गया है। इसका मतलब क्या हुआ? जब भी हम मासेस को दूर करते हैं तो उस पर पॉजिटिव वर्क किया जाता है, और work done by external agent क्या होता है? पॉजिटिव होता है। Work done by external agent क्या होता है? पॉजिटिव होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ो। वैसे भी सोचो, नेचुरल क्या है? दो मासेस को तुम पास पास रख दो तो नेचुरल क्या है, स्वाभाविक क्या है कि वो they should come closer, वो पास आने चाहिए। तो जब जो चीज नेचुरल होती है वो स्टेबिलिटी गेन करती है और स्टेबिलिटी बढ़ती है नेचुरल चीजों में। और तुम्हें पता है potential energy proportional to one by stability होता है। तो जब छोड़ दिया गया, दोनों पास आए, पास आए मतलब क्या हुआ? स्टेबिलिटी बढ़ी, स्टेबिलिटी इंक्रीज हुई, मतलब क्या हुआ? पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज हुई।
लेकिन हम लोग तो उल्टा कर रहे हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं? उनको दूर कर रहे हैं, हम लोग अगेंस्ट नेचर जा रहे हैं, यानी स्टेबिलिटी हम लोग घटा रहे हैं, और स्टेबिलिटी घटेगी तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी, क्योंकि स्टेबिलिटी का उल्टा रिश्ता है पोटेंशियल एनर्जी से, है ना? तो स्टेबिलिटी हम लोग क्या कर रहे हैं? घटा रहे हैं, क्योंकि हम लोग दूर ले जा रहे हैं, नेचर के अगेंस्ट जा रहे हैं, इसलिए पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी? बढ़ेगी। कुल कहने का मतलब यह है कि पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी अगर दो मासेस को दूर ले जाएँ। इसका मतलब positive work is done on the system, work done by external agent is positive, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं इस बात को और कहूँगा कि जब तुम किसी चीज को, ठीक है, जब तुम किसी चीज को अर्थ से दूर ले जाते हो, है ना, तो तुम, आपने फोर्स लगाया इधर, ग्रेविटी ने फोर्स लगाया इधर, और डिस्प्लेसमेंट ऊपर हो रहा है, आप लेके जा रहे हैं। तो ध्यान दीजिए कि आपकी दिशा में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो वर्क डन आपके द्वारा कितना हुआ, वर्क डन एक्सटर्नल एजेंट के कारण कितना हुआ, पॉजिटिव हुआ, क्योंकि आपकी दिशा में डिस्प्लेसमेंट हुआ है, वर्क डन पॉजिटिव हुआ। और देखो ग्रेविटी नीचे लग रही है और डिस्प्लेसमेंट ऊपर है, तो वर्क डन बाय ग्रेविटी क्या हो गया, नेगेटिव हो गया। वर्क डन बाय ग्रेविटी क्या हो गया, नेगेटिव होगा। तो कोई चीज जब ऊपर आप खींच के ले जाते हैं तो आप पॉजिटिव वर्क करते हैं, आप पॉजिटिव वर्क करते हैं, ग्रेविटी नेगेटिव वर्क करती है, ठीक है, ये बात ख्याल रहे। और चूँकि आपने पॉजिटिव वर्क किया है, आप सिस्टम को एनर्जी दे रहे हैं, इसलिए सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी, ठीक है, ओके। चलिए, ये अर्थ है, ये बॉल है, यू कितना होता है, minus G M M by R, ये आप पढ़े हैं। तो minus G M M by R को हम लोग क्या लिखें, जी एम को क्या लिखने की आदत डाल दीजिए, हमने बताया जी सरफेस क्या होता है, G M by capital R square होता है। तो जी एम को क्या लिखने की आदत डाल दीजिए, G S into R square, ये हमने लिखने की आदत डाल दी, ठीक है, into M by small R. यहाँ एम जी आर हो गया, एक आर बचा रह गया, उसको हम लोग इस आर को उठा करके नीचे लेके चले जाएँ। देखो तो एम जी आर हो गया है ना, divided by small R by capital R हो गया ये, है ना। और small R is equal to N R अगर है तो ये कोफिशिएंट देखो यहाँ पे आ गया एन बाई एन, तो यू कितना आ गया हमारा, बोलो, यू आ गया minus M G R by N या के, उतना गुना minus M G R by K. कितना दूर है सेंटर से, डिवाइडेड बाई are, मतलब अगर सेंटर से ये के आर दूरी पे है तो हम क्या यूज करेंगे, minus M G R by K, या एन आर दूरी पे है तो minus M G R by N. जैसे सेवन are दूरी पे है तो क्या लिखेंगे, आर एन जो है सेवन हो गया, तो पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी minus M G R by seven, ठीक है।
जैसे देखिए, वही मैं यूज़ कर रहा हूँ। अब देखो इस केस में, देखो ball is resting on the earth पृथ्वी पे बॉल रेस्ट कर रही है। तो पूछा है इस सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशनल एनर्जी क्या होगी? U is equal to क्या पढ़े हो? Minus G M M by R पढ़े हो। इन दोनों के बीच की दूरी क्या है? स्मॉल बॉल है तो डिस्टेंस कितनी हो गई? स्मॉल are की जगह कैपिटल आर हो गया। Minus G M G M की जगह क्या रखे? जी एस आर स्क्वायर तो देखो क्या किए तुम? जी एम की जगह रख दिए G S into R square divided by small R तो यू अपने आप आ गया माइनस एम जी आर तो potential energy of earth ball system when ball is kept at the surface of earth जब बॉल को अर्थ के सरफेस पे रखे तो पोटेंशियल एनर्जी कितना आ गया? माइनस एम जी आर आ गया। देखो, इसी फार्मूले को यूज़ करके क्या आ गया? माइनस एम जी आर चलो तो ध्यान दो, अब हम अलग अलग सिचुएशन के लिए पोटेंशियल एनर्जी निकाल रहे हैं। पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है? वो होती है कि उस सिस्टम के कॉन्फ़िगरेशन में कितनी एनर्जी है ना, सिर्फ़ कॉन्फ़िगरेशन में, वो दिखती नहीं है। जैसे काइनेटिक एनर्जी तो दिखती है, पोटेंशियल एनर्जी दिखती नहीं। ध्यान दो, यहाँ potential energy of this configuration, ये मास m है, ये देखो पृथ्वी के ऊपर सोई हुई है, पूछा है कितना होगा, तो सेंटर से इसकी दूरी कितनी हो गई बोलो बच्चे, कितनी हो गई? वन आर, बॉल बहुत छोटी है, आर हो गई, तो क्या होता है formula, minus M G R तो लिखना ही लिखना है ऊपर, डिवाइडेड बाई यहाँ से इसकी दूरी जितने टाइम्स है, one minus M G R. यहाँ पे इसकी एनर्जी क्या लिखेंगे हम लोग, यहाँ लिखेंगे कि भाई U is equal to minus M G R तो हमको लिखना ही लिखना है, आर ये है हाइट और आर रेडियस है, तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी हो गई, टू are हो गई, टू are जितना टाइम्स है वो टू यहाँ लिख देना है, है ना। देखो यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी होगी बोलो, थ्री आर होगी, है ना, थ्री are, तो माइनस एम जी आर तो लिखना ही लिखना है, डिवाइडेड बाई क्या, जो डिस्टेंस थ्री है वो यहाँ थ्री लिख देंगे। ऐसा हो गया। आगे बढ़ो, यहाँ से देखो अर्थ के सरफेस से कितने हाइट पे बॉल है, थ्री आर हाइट पे बॉल है, तो यहाँ से कितनी डिस्टेंस हुई बच्चे, फोर are. तो क्या लिखोगे, माइनस एम जी आर तो लिखना ही लिखना है, डिवाइडेड बाई इस दूरी का कोफिशिएंट फोर, ये हो गया, ठीक है। यहाँ देखो हाइट कितनी है, फोर आर है, तो यहाँ से कितनी हाइट हो गई, फाइव आर. हमें पोटेंशियल एनर्जी निकालना है, हम माइनस एम जी आर तो लिखें ही लिखें, डिवाइडेड बाई क्या लिख दें, ये कोफिशिएंट पाँच, है ना। यहाँ देखो हाइट कितनी दे रखी है, पाँच आर, ये डिस्टेंस are है, यहाँ से डिस्टेंस कितनी हो गई, सिक्स आर, तो हम पोटेंशियल एनर्जी क्या लिखेंगे, माइनस एम जी आर तो लिखना ही लिखना है, डिवाइडेड बाई क्या, सिक्स, राइट।
तो potential energy of earth ball system is minus M G R by K, जहाँ क्या क्या है, सेंटर से डिस्टेंस का कोएफिशिएंट जो R equal to K R है वो के यहाँ पे लिख देंगे। तो जैसे यहाँ पे अर्थ के सरफेस से देखो, अर्थ की सरफेस पर ही बॉल रखी है तो के की वैल्यू कितनी हो गई वन, तो अर्थ के सरफेस पे रखी है तो minus M G R by one. Earth के से यहाँ से टू आर हाइट पे है तो minus M G R by two, earth से थ्री आर हाइट पे है तो minus M G R by three, earth से फोर आर हाइट पे है तो minus M G R by four, earth से five R height, sorry four नहीं, हाइट पे नहीं है, सेंटर से दूरी है, अर्थ के सेंटर से फाइव आर के डिस्टेंस पे है तो minus M G R by five, earth के सेंटर से सिक्स आर पे है तो minus M G R by six and so on. ठीक है, ये ऐसा हुआ, राइट। ध्यान दो, यहाँ देखो, आ, देखो अर्थ के सेंटर से इसकी ये सरफेस पे है, सरफेस पे है तो इसका पोटेंशियल एनर्जी क्या लिखोगे, माइनस एम जी आर. यहाँ से टू आर डिस्टेंस पे है तो क्या लिखोगे, ये कोएफिशिएंट टू है, minus M G R by two. Three R distance पे है, ये कोएफिशिएंट थ्री है, minus M G R by three. Five R distance पे है, ये कोएफिशिएंट पाँच है, minus M G R by five. N R distance पे है, minus M G R by N. जो हम G S by N square करते थे जी आउट के लिए, तो हम इसके लिए बिल्कुल वही काम कर रहे हैं, माइनस एम जी आर. वहां ऊपर जी एस होता था, नीचे एन स्क्वायर होता था, यहाँ ऊपर माइनस एम जी आर है, नीचे एन है। ठीक है, चलिए ध्यान दो, अगर अर्थ के सरफेस पे बॉल है तब तो पोटेंशियल एनर्जी क्या लिख दोगे, माइनस एम जी आर. अर्थ के सरफेस से आर ऊंचाई पे है, मतलब आर डिस्टेंस हो गई यहां से, तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई बोलो, टोटल डिस्टेंस हो गई टू आर, तो यहां क्या लिखोगे, minus M G R by two. ठीक है, ध्यान दो, अर्थ के सरफेस से टू आर हाइट पे है, यानी यहां से कितना होगा थ्री आर, तो यहां क्या होगा थ्री। अर्थ के सरफेस से थ्री आर हाइट पे है, यानी यहां से कितना हो गया फोर आर, नीचे क्या हो गया फोर। अर्थ के सरफेस से पांच आर हाइट पे है, इसका मतलब सेंटर से कितना हो गया सिक्स आर, मतलब नीचे क्या हो गया सिक्स। अर्थ के सेंटर से फोर आर हाइट पे है, इसका मतलब सेंटर से हो गया फाइव आर, मतलब यहां क्या हो जाएगा फाइव। ये तुम्हें पोटेंशियल एनर्जी निकालना चाहिए। नेक्स्ट देखो, अब थोड़ा थोड़ा फ्रैक्शन में अगर चीजें आ जाएं तो क्या लिखोगे, आ, तुम लिखते हो minus M G R by centre से डिस्टेंस एन, तुम लिखते हो minus M G R by N, ऐसा तुम लिखते हो। ठीक है, तो क्या करोगे, अब देखो यहाँ पे फ्रैक्शन में चीजें आ गई हैं। ठीक है, मान लो आर बाई टू पे है, आर बाई टू पे, तो सेंटर से डिस्टेंस कितना होगा, R by two plus R, मतलब कितना थ्री आर बाई टू। तो थ्री आर बाई टू नीचे लिखोगे ना यहाँ पे by N three by two, तो थ्री बाई टू, टू ऊपर जाके हो जाएगा टू बाई थ्री, राइट, ये हो जाएगा।
R by three है तो यहाँ से डिस्टेंस कितनी हो गई? आर बाई थ्री और आर इन दोनों को जोड़ोगे तो ये हो जाएगा फोर आर बाई थ्री। तो नीचे जब लिखोगे N four R by three तो थ्री ऊपर चला जाएगा तो यहाँ लिखोगे थ्री बाई फोर, है ना? आर बाई फोर पे यहाँ से जोड़ोगे तो आ गया R plus R by four, five R by four. ये सब मैथ्स तुम्हें आनी चाहिए। तो नीचे लिखोगे five R, five by four तो ऊपर आके क्या हो जाएगा? फोर बाई फाइव, है ना? यहाँ से आर बाई सेवन हाइट पे है तो क्या लिखोगे इसको? यहाँ से distance R by eight, R plus R by seven, यानी कितना हो गया? यहाँ से distance eight R by seven. तो यहाँ जब एट बाई सेवन लिखोगे तो ये उल्टा होकर सेवन बाई एट आ जाएगा। यहाँ से आर बाई सिक्स है, मतलब R by six plus R यहाँ जोड़ दोगे तो ये दोनों जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा? सेवन आर बाई सिक्स। तो इसका जब उल्टा करोगे नीचे सेवन बाई सिक्स तो ये सिक्स बाई सेवन हो जाएगा, है ना? ऐसा होगा। यहाँ से देखो ये टू आर बाई थ्री पे है तो ये आर जोड़ोगे तो कितना हो गया? फाइव आर बाई थ्री। तो उल्टा देखोगे तो फाइव बाई थ्री करोगे तो उल्टा होकर थ्री बाई फाइव हो जाएगा। यहाँ देखो थ्री आर बाई टू पे है, आर और जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा? गुणा करो, two R plus three R, five R by three, ठीक ना? नहीं, यहाँ यहाँ कुछ उल्टा हो गया, two R plus three, five R by two. तो जब उल्टा करोगे उसमें ले जाके एम जी आर में नीचे क्या लिखोगे? फाइव आर बाई टू, तो ऊपर जाके ये टू हो जाएगा, टू बाई फाइव हो जाएगा, है ना? ऐसे होगा। आर बाई फाइव पे हो तो आर बाई फाइव और आर ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा total? Six R by five, है ना? मैथ्स आनी चाहिए। नीचे लिखोगे six R by five, six by five, तो ये उल्टा होके माइनस फाइव बाई सिक्स हो जाएगा। तो पोटेंशियल एनर्जी तुमको डायरेक्ट लिखने आनी चाहिए। आगे बढ़ो, U is equal to minus M G R by K. K क्या है? सेंटर से उतना दूरी पे है, के आर दूरी पे है, के आर दूरी पे है, तो के हम यहाँ लिख देंगे। तुम्हारे बुक में फार्मूला दिया है minus M G R by one plus H by R, R यहाँ अर्थ की रेडियस है। नो नीड ऑफ दिस, ये तुम्हें बहुत उलझाता है, जैसे बताया हूं वैसे करोगे जिंदगी अच्छी रहेगी। चलो आगे देखो, generally we should not use this, हमें इसको यूज नहीं करना चाहिए, ठीक ना। ये तो सिंपल स्मॉल आर की बाई आर को स्मॉल आर की जगह आर प्लस एच रखोगे तो, तो आ ही जाएगा, फार्मूला बनाने में क्या है। लेकिन एग्जाम में जो काम हम 10 सेकंड में कर सकते हैं उसके लिए हम 3 मिनट लगाते हैं। आगे बढ़िए, चलो अब ये क्वेश्चन है हमारा, अर्थ के सरफेस पे बॉल बिल्कुल आराम से सो रही है, इसको हम H equal to R height पे ले जाएंगे। पूछा है work done by external force क्या होगा, तो ठीक है बताओ यहां पे इनिशियल एनर्जी कितनी होगी, माइनस एम जी आर, और यहां एनर्जी कितनी होगी बोलो फाइनल, यहां से सेंटर की ये आर हो गया और ये कितना हो गया आर और आर टू आर, तो यहां हो गया टू आर हो गया तो कोफिशिएंट टू हो गया, तो कितना आ गया minus M G R by राइट। और डेल्टा यू कितना होता है? डेल्टा यू जो होगा, वर्क डन क्या होगा? Delta U that is U final minus U initial, है ना? You final कितना है बोलो? इतना, minus M G R by two, minus U initial कितना है बोलो? Minus of M G R, right. तो ये कितना आ जाएगा? माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus M G R common ले लो तो कितना बचा यहाँ पे वन, और यहाँ क्या बचा? माइनस वन बाई टू, तो ये हो गया M G R by two. लेकिन मैं इतना भी लिखने के पक्ष में नहीं हूं। मैं कह रहा हूं तुम्हें पता है कि नीचे से ऊपर जब ले जा रहे हैं तो वर्क डन पॉजिटिव है। अभी मैंने सिद्ध किया, प्रूव किया था उसको पीछे कि जब भी हम बॉल को नीचे से ऊपर ले जा रहे हैं तो वर्क डन क्या है? पॉजिटिव है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब पॉजिटिव आना ही है तो देखो ध्यान से, इसका कोएफिशिएंट वन है और इसका कोएफिशिएंट कितना है? टू है नीचे, तो दोनों का डिफरेंस सीधे ले लो, वन और वन बाई टू का डिफरेंस क्या हो गया? वन बाई टू, और एम जी आर अपनी जगह है, सीधे आंसर लिख दो क्या होगा? Plus one by two M G R. जैसे नेक्स्ट में देखो, हम H equal to two R earth के सरफेस पे था तो यू कितना हो गया? माइनस एम जी आर, और कितना ऊपर चला गया? हम उसको अर्थ के डायमीटर के बराबर ऊंचाई पे ले गए, तो यहाँ से दूरी कितनी हो गई बोलो? आर ये है तो टोटल थ्री आर हो गया बोलो, तो, तो यहाँ यू कितना हो गया? Minus M G R by क्या? थ्री हो गया। तो वर्क डन यहाँ से वहाँ तक ले जाने में work done by external agent क्या होगा? तुम्हें पता है वो पॉजिटिव होगा। इन्हीं दोनों का डिफरेंस निकालना है, तो इसका कोएफिशिएंट वन है, इसका कोएफिशिएंट क्या है? वन बाई थ्री है। तो वन और वन बाई थ्री का फर्क क्या होता है? टू बाई थ्री, तो आंसर आ जाएगा two by three M G R. ठीक है, नेक्स्ट देखो, तुम्हें इस अर्थ के सरफेस से थ्री आर ऊंचाई पे ले जाना है, तो यहाँ से आर हो गया बोलो, तो यहाँ से कितना हो गया? फोर आर हो गया, राइट। यहाँ सरफेस पे पोटेंशियल एनर्जी पता है कितनी होती है? माइनस एम जी आर बोलो, और यहाँ कितनी होती है U? Minus M G R by क्या? फोर होती है। तो यहाँ से यहाँ तक ले जाने में कितना वर्क करना पड़ा एक्सटर्नल बोलो, इन दोनों का difference U final minus U initial. लेकिन वो ना करने की बजाय मैं ये कह रहा हूँ कि जब पॉजिटिव ही आना है तो इसका क्या कर दें, कोएफिशिएंट वन है, इसका कोएफिशिएंट क्या है? वन बाई फोर है, तो वन और वन बाई फोर का डिफरेंस क्या आ गया? थ्री बाई फोर, तो इसका आंसर होगा three by four M G R. तो इन प्रॉब्लम्स के आंसर तुम ओरल दे सकते हो। जैसे देखो H equal to four R, earth के सरफेस से कहाँ ले जा रहे हो? फोर आर हाइट पे ले जा रहे हो, तो ये आर है तुम्हारा, तो ये कितना हो गया? फाइव आर हो गया, तो यहाँ पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी? Minus M G R by क्या? फाइव, और यहाँ कितनी होती है? माइनस एम जी आर. तो यहाँ से यहाँ तक ले जाने में डब्ल्यू एक्सटर्नल कितना होगा बोलो? दोनों का डिफरेंस, इसका कोएफिशिएंट वन है, इसका कोएफिशिएंट वन बाई फाइव है, तो वन और वन बाई फाइव का फर्क क्या हुआ? One minus one by five कितना होगा? फोर बाई फाइव, तो आंसर होगा plus of four by five M G R answer. Next देखो, यहाँ से फाइव आर पे ले जा रहे हो तो यहाँ यू कितना होता है बताओ? जब अर्थ के सरफेस पे बॉल पड़ी रहती है तो इन दोनों का। ध्यान रखना, तुम एमजीएच मत लगाना अभी, ये एमजीएच वगैरह तुम लेबोरेटरी में बैठ के लगाते थे। या अर्थ बहुत, वो कब लगाते हैं वो बिल्कुल अलग चैप्टर है। ग्रेविटेशन वाले में ये सब नहीं लगाइएगा, ये कब लगाएँगे, इसकी सीमा क्या है वो बताएँगे, ठीक है? तो अब जब ये कॉन्फ़िगरेशन है, अर्थ के सरफेस पे बॉल रखी है तो बॉल अर्थ का जो पोटेंशियल एनर्जी है वो हमने कहा minus M G R by N N यहाँ पे वन है तो यू इतना आ गया। यहाँ पे यू कितना होगा बोलो? यहाँ सेंटर से डिस्टेंस कितनी है? सिक्स आर तो क्या हो जाएगा? Minus M G R by क्या? सिक्स तो यहाँ पे डेल्टा यू कितना आ गया? तो डब्ल्यू एक्सटर्नल कितना आ जाएगा बताओ? प्लस ही आना है एम जी आर तो लिखना ही लिखना है। डिवाइडेड बाई हाँ इन दोनों का डिफरेंस क्या आ गया? फाइव बाई सिक्स इसका कोफिशिएंट वन इसका कोफिशिएंट वन बाई सिक्स बोलो वन बाई सिक्स तो आ गया plus five by six M G R next तुमने सरफेस से आर बाई टू ऊंचाई पे ले गए। जब ये बॉल यहाँ थी तो पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो गई? माइनस एम जी आर और यहाँ आ गई तो कितनी हो गई? U is equal to minus M G R by N N कितना हो गया? R plus R by two यानी कितना? थ्री आर बाई टू तो एन की वैल्यू यहाँ हो गई थ्री बाई टू तो मैं लिखूँगा minus two by three M G R right अब work done by external agent कितना हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक ले जाने में? निश्चित ही पॉजिटिव होगा, कुछ एम जी आर डिफरेंस देखो, इसका कोफिशिएंट टू बाई थ्री है, इसका कोफिशिएंट वन है तो वन और टू बाई थ्री का फ़र्क क्या होगा? वन बाई थ्री होगा। आंसर। यहाँ देखो, सरफेस से आर बाई थ्री पे ले जा रहे हो तो यहाँ पे यू कितना होता है बोलो? माइनस एम जी आर होता है, राइट। और यहाँ कितना होगा? Minus M G R by N होता है। एन कितना है? यहाँ से इसकी distance R plus R by three कितना हो गया? Four R by three, right. तो नीचे हम लिख दें फोर बाई थ्री, ये क्या हो गया? Minus three by four M G R. अब देखो हमको यहाँ से यहाँ तक ले जाने में work done by external agent क्या होगा बोलो? पॉजिटिव होगा, एम जी आर तो लिखना ही लिखना है। डिफरेंस क्या होगा? इसका कोफिशिएंट थ्री बाई फोर, इसका कोफिशिएंट वन, तो क्या होगा? थ्री बाई फोर और वन का फर्क कितना होगा? One by four M G R, सीधे आंसर आ गया। नेक्स्ट देखो, तुम्हें आर बाई फोर पे ले जाना है, यहाँ यू कितना है बोलो? माइनस एम जी आर है, और यहाँ यू कितना है? ये आर है और ये आर बाई फोर कितना हो गया? R plus R by four, देखो ये कितना हो गया? फाइव आर बाई फोर हो गया। तो यहाँ पे यू कितना लिखोगे? Minus M G R by N. N क्या है? इस दूरी का ये वाला कोफिशिएंट फाइव बाई फोर, तो यहाँ पे कितना हो गया? Minus four by five M G R. तो तुम्हें यहाँ से वहाँ तक ले जाने में कितना वर्क करना पड़ा एक्सटर्नल एजेंट का बोलो? प्लस एम जी आर तो होगा ही होगा, डिफरेंस फोर बाई फाइव और वन का डिफरेंस, वन का difference one minus one by five कितना हो गया बोलो? One minus four by five, one by five का।
M G R ठीक है। ऐसे ही तुम इसको भी कर लोगे, इसको भी कर लोगे। हाँ अब बताओ। H इक्वल टू आर से तुम्हें H equal to two R लेना पड़ा। तो देखो, यहाँ पे एच इक्वल टू आर है। H is equal to R है मतलब यहाँ से हाइट कितनी है? टू आर है। तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी हो गई minus M G R by two. और यहाँ पे कितनी हो गई? यहाँ से हाइट कितनी है? टू आर, यानी सेंटर से दूरी कितनी हो गई? थ्री आर. तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी है? Minus M G R by three. ठीक है। ऊपर जाने पे पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती है मतलब ये वैल्यू ज़्यादा रही होगी। खैर, हमको क्या पूछा है? वर्क डन। तो work done by external agent क्या होगा बोलो? क्या होगा? एम प्लस तो होना ही है, एम जी आर कॉमन ले लेते हैं। और क्या इन दोनों का डिफरेंस वन बाई टू इसका कोफिशिएंट है, इसका वन बाई थ्री है। इन दोनों का डिफरेंस क्या होता है? ध्यान दो, one by two minus one by three क्या होता है? कैंची गुणा करो, three minus one is equal to one by six, तो क्या आ जाएगा? वन बाई सिक्स। माइनस मत लिख देना, जो भी वन बाई टू बड़ा है, वन बाई थ्री छोटा है, मतलब जो भी डिफरेंस आएगा उसका पॉजिटिव ही लिखना, क्योंकि वर्क डन पॉजिटिव ही होगा ऊपर ले जाने में, है ना, ये समझना। जैसे तुम्हें अगर आर से थ्री आर लेना है, ले जाना है, ठीक है, तो क्या लिखोगे यहाँ पे? आर इक्वल टू आर है, मतलब यहाँ से सेंटर से दूरी क्या हो गई? टू आर हो गई, तो यू यहाँ कितना आ गया? Minus M G R by two आ गया। और यहाँ पे सेंटर से, अर्थ से सरफेस से थ्री आर है, इतना मतलब यहाँ से कितना हो गया? फोर आर हो गया, इसका मतलब यहाँ कितना हो गया? Minus M G R by four आ गया। तो तुम्हें वर्क डन कितना करना पड़ा बोलो? तुम क्या कर रहे हो? एम प्लस तो होगा ही, एम जी आर यहाँ लिख देते हैं, और इन दोनों का जो भी फर्क होगा वन बाई टू और वन बाई फोर, इन दोनों का फर्क क्या होगा? वन बाई फोर होगा आंसर, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं, देखो यहाँ से वहाँ ले जा रहे हो, यहाँ पे हाइट कितनी है? थ्री आर, तो सरफेस से कितना हो, सेंटर से कितना हो गया? फोर आर, तो यहाँ हो गया minus M G R by four. और यहाँ पे हाइट कितनी है? फाइव आर, तो सेंटर से कितना हो गया? सिक्स आर, तो कितना हो गया? Minus M G R by six, ठीक है। तो वर्क डन क्या होगा यहाँ से यहाँ तक ले जाने पे? W external is equal to positive M G R common ले लिए, ठीक है, one by four minus one by six कितना हो जाएगा? One by four minus one by six, देखो छः माइनस चार, दो बटा चौबीस, कितना हो गया? एक बटा बारह। पॉजिटिव ही लेना, अगर तुम by chance one by six minus one by four कर लो तो जो भी चीज आए उसका मैग्नीट्यूड ही लेना है यहाँ पे, क्योंकि उसका आंसर वही आना चाहिए, पॉजिटिव ही आना चाहिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट करते हैं।
आ, हमें सिक्स आर से नाइन आर ले जाना हुआ। तो यहाँ पे हम यू निकालते हैं कितना होगा? बताओ सिक्स आर पे यू कितना हुआ? सिक्स आर तो हाइट हो गई तो यहाँ से कितना हुआ? सेवन आर तो minus M G R by क्या? सेवन। और यहाँ पे क्या होगा? यहाँ दूरी क्या हो गई? नाइन आर तो यहाँ से कितना हो गया? टेन आर तो यहाँ पे यू कितना हो गया? Minus M G R by ten, इतना हो गया, ठीक है? तो डेल्टा तो work done by external agent क्या हो जाएगा बोलो? डेल्टा यू होता है, भाई U final minus U initial, वैसे कर लीजिए या फिर जो मैं बता रहा हूँ, पॉजिटिव होना ही है, एम जी आर लिख दीजिए। अगर वर्क डन बाई ग्रेविटी पूछेगा तो negative, work done by agent पूछ रहा है तो उसी दिशा में डिस्प्लेसमेंट है इसलिए पॉजिटिव, तो घटा दीजिए, ये वन बाई सेवन ज़्यादा होता है, वन बाई टेन कम है, तो one by seven minus one by ten कितना हो जाएगा बोलो? Ten minus seven that is three by seventy, कितना वर्क करना पड़ेगा? Three by seventy M G R, इतना वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए इसके बाद दो तीन, हाँ एक प्रॉब्लम इसमें हम और करा देते हैं। देखो आर बाई सिक्स पे है तो ध्यान दो यू कितना हो गया यहाँ पे, ये आर बाई सिक्स और ये आर, तो यहाँ से डिस्टेंस कितनी हो गई, R plus R by six हो गया सेवन आर बाई सिक्स। तो यहाँ पे यू क्या लिखोगे, minus of M G R by ये कोफिशिएंट सेवन बाई सिक्स, तो क्या हो गया minus of six by seven M G R, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखोगे, U is equal to minus M G R by N, ये distance R plus two R by five, तो R plus two R by five करोगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा five R plus two R seven R by five, है ना, तो सेवन आर बाई फाइव, तो इसकी ये वाली चीज़ यहाँ लिखोगे सेवन बाई फाइव, तो कितना आ गया minus of five by seven M G R. तो क्या पूछा है, कितना वर्क डन करना पड़ेगा, work done by external agent क्या होगा, U final minus U initial. ध्यान दो यू फाइनल कितना है ये, तुम minus M G R common ले लो दोनों में से, तो यू फाइनल कितना बचा पाँच बटा सात माइनस यू इनिशियल कितना बचा बोलो सिक्स बाई सेवन, तो कितना हुआ सेवन, ओके तो कुछ उल्टा हो गया है, five by seven, five by seven और सिक्स बाई सेवन, हाँ ठीक है, तो कितना आ गया minus one by seven, minus minus मिलके हो गया plus M G R by seven. चाहे आपको ऐसे लिख करने में मजा आए ऐसे कर लीजिए, मैं तो कोफिशिएंट को घटा के पॉजिटिव वैल्यू लिख देता हूँ, ठीक है। आखिरी प्रॉब्लम चलिए देख लेते हैं। ये आर बाई फोर है यहाँ पे, आर बाई फोर है तो यू कितना हो जाएगा बोलो, minus M G R by R by four है तो यहाँ से R plus R by four मतलब कितना फाइव बाई फोर आर, तो जो कोफिशिएंट है इसको यहाँ लिख देता हूँ फाइव बाई फोर, मतलब कितना हो गया minus four by five M G R यहाँ पे। और यहाँ कितना हो गया U is equal to minus M G R divided by ये डिस्टेंस, देखो आर ये है और आर बाई थ्री ये है, तो आर और आर बाई थ्री कितना हो गया फोर आर बाई थ्री, तो यहाँ पे तुम फोर बाई थ्री नीचे लिख दो, कितना हो गया minus three by four M G R.
Delta U work done by external agent क्या हो जाएगा बोलो? प्लस होना ही है एमजीआर होना ही है, ठीक है? इसका कोफिशिएंट थ्री बाई फोर है, इसका कोफिशिएंट फोर बाई फाइव है, दोनों का डिफरेंस ले लो। तो चलो three by four minus four by five तो कितना हो गया? पंद्रह माइनस सोलह तो पंद्रह माइनस सोलह डिवाइडेड बाई बीस, कितना आ गया? माइनस वन बाई बीस। हमें माइनस नहीं लिखना है, क्योंकि हमको तो आंसर पॉजिटिव इसके मैग्नीट्यूड से मतलब है। Plus one by twenty M G R हमारा ये आंसर आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बॉल को ड्रॉप करते हैं, हमने अब वो प्रॉब्लम खत्म हो गया यहाँ से वहाँ ले जाने वाला। अगर बॉल को ड्रॉप करते हैं, कितनी हाइट से? टू are की हाइट पे तो ग्राउंड पे पहुँचने पे उसकी वेलोसिटी क्या होगी? ध्यान दो, टू are की हाइट से फेंके हो तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी है बोलो? U is equal to यहाँ से टू are है और ये आर है तो डिस्टेंस कितनी है? थ्री are तो यू है minus M G R by क्या? थ्री और यहाँ पे कितना होता है U minus M G R by one यानी माइनस एम जी आर तो अब बताओ, तुम्हें पूछा है कि नीचे पहुँचने पे वेलोसिटी कितनी होगी? तो दोनों का डेल्टा यू निकाल लो। डेल्टा यू कितना हो जाएगा? एम जी आर कॉमन ले लो और डिफरेंस देखो पॉजिटिव कितना आ रहा है। वन और वन बाई थ्री कितना हो गया? टू बाई थ्री ये जो लॉ नीचे आने पे क्या होता है? पोटेंशियल एनर्जी कन्वर्ट होती है काइनेटिक में। तो जो दोनों का डिफरेंस था, ये वाला पॉजिटिव, ये किसमें कन्वर्ट हुआ? हाफ़ एम we square में। बोलो तो क्या करोगे? एम एम कट गया तो यहाँ से तो कितना हो गया V square? Four by three M G R हो, four by three G R हो गया तो वी कितना हो गया? Root four by three G R हो गया। इसको तुम ऐसे भी कह सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो तुम, ठीक है, अगर बिल्कुल ना समझ में आए तो। यहाँ इसको तुम ए मान लो, इसको तुम बी मान लो, ठीक है। ए पे U A plus K A is equal to U B plus K B, ऐसे लिख सकते हो। यू बी यू ए तुम निकाल चुके हो, कितना बोलो? Minus M G R by three, इतना निकाल चुके हो। के ज़ीरो था, तुमने यहाँ से ड्रॉप किया था, is equal to U B कितना है यहाँ पहुँचने पे? माइनस एम जी आर, है ना, और प्लस कितना बोलो? के बी, के बी मतलब हमें वेलोसिटी निकालनी है, हाफ़ एम वी स्क्वायर, तो इसको इधर भेजोगे बच्चे तो कितना हो जाएगा? Two by three M G R हो जाएगा, और इज इक्वल टू क्या आ गया? हाफ़ एम बी स्क्वायर आ गया। तो यहाँ से क्या करना, एम एम उड़ गया, कट गया, तो वी कितना आ गया? Root of four by three G R हो गया, है ना। चलिए ऐसा ही कर लेते हैं। तुमने थ्री आर की ऊंचाई से फेंका है तो यहाँ यू कितना हो गया? Minus M G R by four, क्योंकि यहाँ से डिस्टेंस फोर आर हो गई, और सरफेस पे आ गया तो यहाँ यू कितना हो गया? माइनस एम जी आर हो गया, है ना। तो नीचे आने पे कितने का, इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितने का है? देखो three by four M G R का डिफरेंस है, है ना, और वो कहाँ गया? हाफ़ एम वी स्क्वायर के बराबर था, तो एम एम उड़ गया तो वी आ गया कितना? Root of three by two G R, right. फिर देखो तुमने फाइव आर से फेंका तो यहाँ पे यू कितना हो गया? Minus M G R by six, क्योंकि फाइव आर डिस्टेंस थी तो यहाँ से डिस्टेंस सिक्स आर हो गई, और यहाँ यू कितना हो गया? माइनस एम जी आर हो गया। दोनों के बीच डिफरेंस कितना है? देखो तो एम एम जी आर तो रहेगा ही, डिफरेंस कितना है? One minus one by six, five by six M G R का फर्क है, ये किसके बराबर है? हाफ़ एम वी स्क्वायर के बराबर है। यहाँ से एम एम उड़ गया, वी कितना आ गया? रूट ऑफ, ये दो से तीन कट गया, कितना आ गया? Five by three G R, ये वेलोसिटी आ गई। फिर देखो बॉल ड्रॉप करते हो आर बाई फाइव से, तो यहाँ यू कितना हो गया? Minus M G R by ये डिस्टेंस, ये R plus R by five क्या हो गया? Six R by five, six by five कितना हो गया? Minus of five by six M G R, ठीक है। और यहाँ पे यू कितना होता है बच्चे? माइनस एम जी आर होता है, ठीक है। डिफरेंस कितना हो गया? वन और फाइव बाई सिक्स का one by six M G R, और ये किसके बराबर हो गया? हाफ़ एम बी स्क्वायर के बराबर हो गया। यहाँ से एम एम उड़ गया, दो से तीन कट गया, यहाँ से वी कितना आ गया? Root of G R by T. तो ऐसे ही प्रैक्टिस करोगे थोड़ा सा, ठीक है, चीज़ें होने लगेंगी। चलो थोड़ा सा मैं यहाँ तक लास्ट प्रॉब्लम करा देता हूँ कि फोर आर से ड्रॉप किए हो, जब वो आर ऊंचाई पे है तब वेलोसिटी पूछा है, तो यहाँ पे यू कितना हो जाएगा? Minus M G R by five, जान रहे हो तुम अब। और यहाँ यू कितना हो जाएगा? आर हाइट पे, ये टू आर हो गया, minus M G R by two. दोनों के बीच डिफरेंस कितना है? एम जी आर कॉमन ले लो, है ना, one by two minus one by five कितना हो गया? एक बटा दो माइनस एक बटा पाँच करोगे तो कितना हो पाँच माइनस दो, तीन बटा दस, तीन बटा दस M G R is equal to क्या? हाफ़ एम वी स्क्वायर. तुम बोलोगे सर इसमें से इसको घटा दिए माइनस आ गया, तो उससे मतलब नहीं है, तुमको लॉस निकालना, डिफरेंस निकाल के हमेशा उसका मैग्नीट्यूड ले लो, और वही यूज हो रहा है काइनेटिक एनर्जी में। जो भी डिफरेंस है उसको निकाल के वहाँ उसका पॉजिटिव वैल्यू रखो, और वही हाफ़ एम वी स्क्वायर में कन्वर्ट हो जा रहा है। जो तुम डब्ल्यू एक्सटर्नल निकालते थे वही हाफ़ एम वी स्क्वायर में कन्वर्ट हो जा रहा है। तो यहाँ से एम एम कैंसिल हो गया, टू कितना आ गया, दो पचे दस, तो कितना आ गया, वी आ गया root of three by five M G R, sorry G R, ये वैल्यू आ गई। नेक्स्ट देखो, तुमने ड्रॉप किया है सिक्स आर से, यानी यू कितना हो गया, minus M G R by seven हो गया, और पूछा है टू आर हाइट पे तब वेलोसिटी कितनी है, यू कितना है, minus M G R by three है, तो डिफरेंस कितने का हो गया, एम जी आर तो लिखोगे ही, डिफरेंस कितने का है, one by three minus one by seven का, मतलब कितना, सात माइनस तीन, चार बाई इक्कीस का डिफरेंस है। यहाँ क्या लिखोगे, चार बाई इक्कीस, जो डिफरेंस था वो कहाँ गया, काइनेटिक एनर्जी में बदल गया। नीचे आने पे जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कन्वर्ट हो रही है काइनेटिक में, तो कितना हो गया, एम एम उड़ गया, तो वी कितना हो गया, root of eight by twenty one G R, है ना। आगे बढ़ो, यहाँ देखो, थ्री आर बाई टू से फेंके हो तो यहाँ यू कितना हो गया? Minus M G R divided by, यहाँ से ये आर और ये थ्री आर बाई टू कितना हो गया? Five R, five by two, तो ये हो गया minus of two by five M G R, right. और यहाँ पे क्या होगा बोलो U minus M G R divided by कितना? ये R plus R by three, four by three, तो नीचे हो गया four by three M G R, तो ये हो गया minus of three by four हो गया, three by four M G R. तो दोनों का डिफरेंस देखो कितना हो गया, एम जी आर तो लिखना ही लिखना है, जो भी डिफरेंस आए उसका मैग्नीट्यूड ले लो, कितना आया? टू बाई फाइव और थ्री बाई फोर, देखो two by five minus three by four कितना आ गया, आठ माइनस पंद्रह माइनस सेवन डिवाइडेड बाई बीस, हमको तो मैग्नीट्यूड लिखना है यहाँ, सेवन बाई ट्वेंटी लिख दिया है, इज इक्वल टू किसमें चला गया, हाफ एम we square में चला गया, एम एम उड़ गया, वी कितना आ गया, root of seven by ten G R, right. और चलो आगे, ऐसे ही है खेल चलता चला गया है, ठीक है। और ऐसे ही तुमसे पूछेगा, अब नीचे से ऊपर फेंकेगा, देखो पूछा है इतनी वेलोसिटी से फेंके हैं, बताओ कितनी ऊंचाई जाएगा, तो क्या लिखना, ए और बी। इस सारी एनर्जी को अब देखो तुम क्या लिखना, U A plus K A is equal to U B plus K B, है ना, ध्यान दो। तो यू ए कितना था बोलो, अर्थ के सरफेस पे था तो माइनस एम जी आर. के कितना था बोलो, इतने से फेंके थे, half M V square, V square यानी कितना, G M by capital R, ठीक है, half M V square. K is equal U B कितना हो गया, यू बी जो भी रहा हो बाद में निकाल लेंगे, के बी तो जीरो है वहाँ हाइट पे पहुँचने पे, तो यू बी कितना आ गया तुम देखो, यू बी कितना आ गया, यू बी आ गया। अच्छा जी एम की जगह हम लोग क्या लिख दें भाई, जी एम की जगह क्या लिखने की आदत है, G surface into R square लिख देते हैं, तो एक आर एक आर कट जाएगा, यहाँ क्या बचा, माइनस एम जी आर और प्लस एम बाई टू था ही अपना, और यहाँ क्या बचा, जी आर, तो कितना आ गया, minus of M G R by two. इसका मतलब टू, ये वो कोफिशिएंट है, इसका मतलब टू आ गया कोफिशिएंट, यानी यहाँ से वो दूरी कितनी है, टू आर है, इसका मतलब हाइट कितना रहा होगा, ये हाइट आर रहा होगा, आंसर, ठीक है। और आगे बढ़ो, तुमने इतने से फेंका तो पूछा है कितनी वेलोसिटी जाएगा, ध्यान दो, ये इसको ए मान लो, U A plus K A is equal to कितना, U B plus K B. Highest point पे यहाँ पे पहुँच के के बी क्या हो गया है, जीरो हो गया है। यू ए कितना है जब सरफेस पे है तो ये कितना है, माइनस एम जी आर है, है ना, और के कितना है, half M V square, V square मतलब G M by two R, और जी एम की जगह क्या लिख दो तुम, जी आर स्क्वायर लिख दो, G surface into R square, R R cut गया तो क्या हुआ, M G R by four, ये आ गया M G R by four. तो ध्यान दो, यू ए था माइनस एम जी आर और के आ गया M G R by four तो इसको और इसको जोड़ोगे तो क्या आ जाएगा? Three by four M G R. देख लो, minus of three by four M G R, minus M G R और plus M G R by four जोड़ोगे, minus three by four M G R आ गया। इन दोनों को जोड़ने पे is equal to U B. U B क्या होता है भाई? तो अब इसको तुम लिखोगे ना, इसको तुम लिखोगे, इसको लिखोगे minus M G R by क्या, फोर बाई थ्री, यानी सेंटर से कितनी दूरी पे हो गया बोलो, four by three R distance पे हो गया, फोर बाई थ्री आर पे हो गया। देखो इतना गुना आ गया, इसका मतलब यहाँ से हाइट कितनी रही होगी, इसमें से आर घटा दो कितना हो जाएगा, आर बाई थ्री हो जाएगा। और आगे बढ़ो, इतने से फेंके, फिर इसको तुम ए मान लो, इसको तुम बी मान लो, क्या लिखोगे, U A plus K A is equal to U B plus K B, right. K B कितना है, ज़ीरो यहाँ पहुंच के। अर्थ के सरफेस से फेंके हो तो यू ए क्या हो गया, minus M G R. K क्या होता है, half M V square, half M V square लिखोगे तो G M by three R, और जी एम की जगह क्या लिख सकते हैं, जी आर स्क्वायर, सीधे लिख दिए, यहाँ से आर आर कट गया, तो ये क्या हो गया, M G R by six, है ना। अब ये क्या आ गया, माइनस एम जी आर और plus M G R by six, तो एम जी आर कॉमन ले लिए हम, तो यहाँ क्या बचा, माइनस वन, और यहाँ क्या बचा, plus one by six is equal to U B, ऐसा आ गया। जब इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा minus five by six M G R is equal to U B, है ना। तो यू बी कितना आ गया, माइनस एम जी आर तो था ही, इसको नीचे ले जाओ, ये नीचे ले जाओगे तो क्या होगा, सिक्स बाई फाइव होगा। इसका मतलब सेंटर से कितनी दूरी पे हो गया, सिक्स बाई फाइव आर पे हो गया। तो ये तो आर निकल गया इसमें से, तो ये सिक्स बाई फाइव में से आर घटाओगे तो six by five minus one होगा, तो कितना हो गया, वन बाई फाइव, यानी कितनी हाइट पे जाएगा, आर बाई फाइव हाइट पे जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, तुमने इतने से फेंका, फिर तुम देखो यहाँ पे यू ए ले लो, यहाँ पे क्या ले लो, के ए ले, सॉरी यहाँ पे बी ले लो, यहाँ पे ए ले लो, क्या लिखोगे, U A plus K A is equal to कितना, U B plus K B. Highest point पे पहुंच के के क्या हो गया, जीरो। सरफेस से फेंके हो तो यू कितना हो गया, माइनस एम जी आर, और के कितना हो गया, half M into V square. V square करोगे तो वन बाई फोर तो पहले आ गया, और इसका स्क्वायर करोगे तो रूट जी एम की जगह क्या लिख देना, G R square divided by एक आर था ही, आर आर कट गया, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई, M G R by eight आ गई। ठीक है, तो ये आ गया वन बाई एट और ये आ गया माइनस वन, तो minus one plus one by eight M G R, ये आ गया तुम्हारे यू की वैल्यू कितनी आ गई, minus seven by eight M G R. ठीक है, ये आ गया M G R minus M G R divided by eight by seven. Eight by seven क्या हो गया, मतलब सेंटर से eight by seven R distance पे हो गया, मतलब इसमें से आर घटा दोगे तो आंसर क्या आएगा, आर बाई सेवन आ जाएगा। ठीक है, यही प्रॉब्लम है। Root four G R by three से फेंके, पूछेगा कितना दूर जाएगा, चलो फिर इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, क्या लिखोगे? खुद से करना और आंसर मैच करना। U A plus K is equal to कितना? U B plus K B. मैं बार बार इतने क्वेश्चन इसीलिए कर रहा हूं कि जो लोग बिल्कुल पीछे बैठते हैं, जो लोग कुछ नहीं करते हैं, जो अपना मनोबल खो चुके हैं, जिनको ये लगता है कि अब मैं सीख ही नहीं सकता हूँ, जिनका मनोबल एकदम खत्म हो चुका है, स्कूल के टीचरों ने और लिखवाने वाले टीचरों ने जिनका मनोबल खा चुके हैं, और कुछ लोग बस निठल्ले बैठे रहते हैं, वो इन क्वेश्चंस को मेरे साथ जाएं, करें, रोकें और जाएं, करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसीलिए मैं बार बार कर रहा हूँ, एक ही चीज़ को बार बार करने की क्या ज़रूरत है, वरना यूए क्या होगा, प्रैक्टिस करोगे धीरे धीरे अच्छे हो जाओगे, ठीक है। यूए है minus M G R, U B कितना है, के बी कितना है, जीरो, के कितना है, हाफ एम वी स्क्वायर, इसका स्क्वायर करोगे तो कितना आ जाएगा, फोर जी आर बाई क्या, थ्री। तो ये आ गया, दो से दो कट गया, कितना आ गया, two by three M G R. तो ये टू बाई थ्री में माइनस वन जोड़ोगे तो क्या आ जाएगा, minus one by three M G R आ जाएगा, is equal to U B आ गया। अब इसको तुम ऐसे लिखना, इसको लिख सकते हो minus M G R by क्या, थ्री, यही है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, थ्री का मतलब क्या हुआ, ये सेंटर से कितना दूरी हो गया, थ्री आर, इसका मतलब हाइट कितना हो गया, टू आर, आंसर, ठीक है। अब ये क्वेश्चन पूछा है कि वेलोसिटी मैं रूट फोर जी आर दे, दे रहा हूं तो वो एच मैक्स जा रहा है, अगर मैं H by H max by two कर दूं तो वेलोसिटी क्या होगी, ठीक है। ध्यान दीजिए, ए से आपने फेंका है, बी पे गया है और सी पे, एनर्जी कहाँ ज्यादा है टोटल, तीनों जगह एनर्जी सेम है। गिरते हुए बॉल में कांस्टेंट एनर्जी होती है, मैकेनिकल एनर्जी कांस्टेंट होती है, कंजर्व होती है। तो ए पर एनर्जी टोटल जितनी है उतनी ही बी पर है, उतनी ही सी पर है। तो क्या लिखिएगा, ए पर energy U A plus K A is equal to U B plus K B is equal to U C plus K C. ध्यान दीजिए, पहले हम ए और बी के बीच में लगा के एच मैक्स पा लेते हैं, ठीक है। तो पहले हम ए और बी के बीच में लगाते हैं। के बी क्या था, जीरो हो गया था, ठीक है। के ए अभी हम लोग निकाले थे, यू, ये वाला देखो, root four G R by three वाला अभी निकाले थे, तो एच मैक्स कितना आया था, टू आर. तो इसको जब सॉल्व किए इन दोनों को ए और बी में लगा के, तो एच मैक्स कितना आ गया था हमारा, टू आर आ गया था, यानी ये टू आर की ऊंचाई पे जाएगा। तो हमसे मिड पॉइंट पे पूछा है वेलोसिटी, यानी ये कितना हो गया, टोटल टू आर था तो इतना कितना हो गया, ये आर हो गया। मतलब सी पे क्या हो गया पोटेंशियल एनर्जी, सी पे क्या हो जाएगी, ये आर हाइट है, मतलब यहां से टू आर हो गया, तो सी पे कितना हो गया, minus M G R by two हो गया, है ना।
टोटल एनर्जी हम, हमारी निकली होगी, हम टोटल एनर्जी अभी निकाले थे, कितनी आई थी इसमें total energy? Minus one by three M G R. तो उसको यहाँ लिखो, अभी जो निकाले थे इन दोनों का तो कितना आ गया था? Minus M G R by three और is equal to U C कितना आ गया? जब पिछले प्रॉब्लम में भी निकाले थे तो एस मैक्स टू आर आया था तो ये आर आ गया तो यहाँ से टू आर आ गया तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी मिल गई कितनी? Minus M G R by two, minus M G R by two plus क्या? के सी के सी पूछा है आपसे, इसको उधर भेजिएगा तो कितना आ जाएगा? M G R by six is equal to क्या? हाफ़ एम बी स्क्वायर। तो यहाँ से क्या आ गया? एम एम उड़ गया तो वी कितना आ गया? Root of G R by three आ गया। बहुत अच्छा प्रॉब्लम है, ठीक है। ऐसे ही आप यहाँ भी कर सकते हैं, ठीक है, कि वी ऑर्बिटल सॉरी वी जो आपने फेंका है वो K root G M by R है, के लेस देन वन है। बताइए कितनी ऊंचाई पे जाएगा, तो क्या लिखिएगा? फिर ए और बी के बीच में लगा दीजिए, U A plus K A is equal to U B plus K B, right, इतना हो गया। तो क्या हो गया? के बी तो पहुंच के जीरो हो गया है। यू ए कितना था सरफेस पे? Minus M G R. K कितना था? Half M V square. V square करोगे तो इसका के स्क्वायर आ गया, इंटू इसका स्क्वायर करोगे तो टू बाई आर तो था ही पहले से, और जी एम की जगह हम लोग क्या लिख देंगे? जी आर स्क्वायर लिख देंगे। तो ये काइनेटिक एनर्जी हो गई is equal to U B. तो यहाँ से देखो कितना आ गया, आर आर कैंसिल हो गया तो कितना आ गया? Minus M G R common ले लो, यहाँ क्या बचा? One minus one minus M G R common ले लियो, टू टू कट गया, one minus K square is equal to U B, है ना। तो इसको तुम लिख सकते हो कितना, माइनस एम जी आर, देख लेना जरा, एम जी आर तो वन बाई के स्क्वायर हो गया, हाँ तो एम जी आर हटा दिए तो minus M G R one minus K square, हाँ तो इसको लिख सकते हो minus M G R divided by one by one minus K square, इतना आ गया, is equal to U B. तो सेंटर से कितनी ऊंचाई हो गई इसकी दूरी, इसकी डिस्टेंस हो गई इतना times one by one minus K square into R. तो ये ये हाइट कितनी हो जाएगी, ये तो टोटल था, हाइट कितनी हो जाएगी माइनस आर, तो आर कॉमन ले लो, one minus one plus K square divided by कितना, वन माइनस के स्क्वायर। तो आंसर आ जाएगा कितनी हाइट पे जाएगा, R into K square divided by one minus K square, ये आंसर आ जाएगा। चलिए, तो वो लोग जो काफ़ी बेंच पे पीछे बैठते हैं उनके लिए मैंने खूब सारे न्यूमेरिकल साथ में लगाए, कोशिश कीजिए, तरीका यही फॉलो कीजिए और सीखिए। मुझे ख़राब लगता है जो लोग क्लास में बेंच में पीछे बैठते हैं और जो क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं। मैंने डेटा बदल बदल के खूब सारे क्वेश्चंस कराए हैं, आप कम से कम फील्ड के और एनर्जी के क्वेश्चंस कर पाएंगे, जेई और मेन के क्वेश्चन हो आपसे एकदम ईजिली हो जाएंगे। चलिए, थैंक यू सो मच. जल्दी ही वीडियो बनाएंगे, अब केपलर्स लॉ पे बनाएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर केपलर्स लॉ पे करते हैं जल्दी। Thank you so much.